ये है Article 178 एंड इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इसी के बारे में। ये बताता है कि हर Legislative Assembly में, विधानसभा में Speaker और Deputy Speaker होगा। विधानसभा कहाँ होता है? राज्य में, स्टेट में होता है। तो हर स्टेट में कौन होगा? एक Deputy Speaker होंगे और एक Speaker होंगे, ठीक है। तो आ, कौन उसको चुनेगा? तो उसको चुनेंगे आ, उनके मेंबर लोग, मतलब कि Legislative Assembly के मेंबर, मतलब कि विधायक लोग, ठीक है। तो विधायक लोग मिल करके ऐसे दो व्यक्ति को चुनेंगे अपने में, जो एक बनेगा Speaker और एक बनेंगे Deputy Speaker, ठीक है। अब मान लेते हैं कि Deputy Speaker और Speaker का सीट जो है वो हो गया खाली, फिर क्या होगा? फिर असेंबली मतलब जो विधानसभा है वो जितना जल्दी से जल्दी हो सके ऐसे कोई व्यक्ति को चुनेंगे जो कि Speaker बनेंगे और ऐसे कोई व्यक्ति को चुनेंगे जो कि Deputy Speaker बनेंगे। अब यहाँ पर एक लूप होल है। क्या लूप होल है? तो ये है कि इसमें कहीं पर भी टाइम नहीं बताया गया कि कितना आपको टाइम के अंतर्गत एक Speaker और एक Deputy Speaker को चुनना है। तो इसी का फ़ायदा कभी-कभी सरकार उठा सकती है, क्योंकि नॉर्मली केस क्या होता है ना कि Deputy Speaker जो होता है वो नॉर्मली आपका विपक्ष का होता है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, जो सरकार पावर में है वो क्या करती है, Deputy Speaker को चुनना ही नहीं देती है। तो <laughs> विपक्ष का जो एक तरह से जो सामने वाला खिलाड़ी है उसी को आउट कर देती है। तो यहाँ पर टाइम नहीं दिया गया है, इसलिए आ, सरकार जो है इसका कभी-कभी फ़ायदा उठा सकती है, ठीक है। एंड ये था अपना Article 178 और ये बताया था अपने आपको आ, हम लोगों को Speaker और Deputy Speaker के बारे में विधानसभा का, ठीक है। एंड लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और क्या सब्सक्राइब भी कर दो। Thank you very much.